शिमला जिला के रमपून नगर परशद में 9 मैसी 7 बाड़ों में कॉंग्रीस समर्थित पारशदों के जीतनें पर कॉंग्रीसी ने जशन मनाया नम निर्वाचित पारशदों कॉंग्रीसी नेता राज दिर्वार में 31 होकर बाजार में रैली निकाली सभी जीते हुए पारशदों ने पूरो मुख्या मंतरी बीरवितर सिंग पर आस्ता जिताते हुए कहा कि जैसे उपर उपर से निर्देश होंगे उनी के निर्देश पर परिषद के अदेक्ष और उपादेक्ष कुर्शी पर बिठाया जाएगा उन्होंने कहा कि सभी कॉंग्रेसी नव निर्वाचित पारशद एक जुट हैं इस दोरान कॉंग्रेस नेताओं ने बाश्वापर रामपुर नगर परशद में जीत तरस करने के लिए शड़ेंते रचने का भी आरोप लगाया नव निर्वाचित पारशद मुस्कान नेकी ने बताया कि बे अपने बाड को स्मार्ट बाड बनाने का परयास करेंगी जो भी रुके हुए कारे है उनमें तेजी लाएंगी शहर की जो भी समस्या होगी बे स्ट्रीट लाइटे हो या अन्या प्रात्मिक्ता से समस्या हल कर प्रेश की समस्या सुल जाना चाहोंगी पार्टी राजा साब, टिका साब, रानी साब और जो मारे यहां के प्रभारी पुरुम मेरे अध्यक्ष दिपक्सूर पर विश्वास व्यक्त करते हुए एक बार फिर से कंग्रेस पार्टी को समर्तन दिया है। अब पंचाइत लेवल के एक बार बढ़ा दिया है। यह एक बहुत ही शर्म सार करने वाला वाक्या है। और ऐसे तो जहराम सरकार बोलते हैं, मैं गरीब का बच्चा हूँ, लेकिन इन्होंने अभी तीन-चार साल में यहां गरीबों की और क्या जान दिया है। यहां हमारे बाल में की समधाय के लोग हैं, इनके लिए भी कोई आवासी है बेवस्ता नहीं की गई है। और हमारे कैईया से जिनके पास बेगर है। सिर्फ कागज में ही है। दूसरी बात रही हमारी जो मजॉर्टी आई है साथ करूँ अश्विनी नेगी नम निर्वाचित पार्शद ने बताया कि बेए इमानदारी से शेहर के विकास के लिए कार्या करेंगे। सेर्वासियों की मूलबूत समस्याओं को प्रात्मिक्ता देंगे। नमारा लक्षे होगा लोगों की सिवा करना जो अभी तब बीजिवी सिर्कार में काम रुक हुए हैं उनको दुवारे शुरू करना स्वत होगा दिर्मान करना वाड नमर आठ में राइटे वाप प्रूंद करना स्वास्ते पक्के करने और पबिक टॉलेर्स नहीं हैं कहीं मुख्य मंतरी के आश्रिवाद के साथ उनके दिशा निर्जदेशों रामपूर की जनताने कांगरेस समर्चित उमीदबारों को भारी बहुमत से लोगों ने चिताया अब आचपन ने सड़ेंते रचने का पर्यास के आल लेकिन लोगों ने मुँ तोड़ जवाब दिया 9 म रतिवा सिंग जी जो पूरों में सांसद रही है और हमारे ग्रामिन क्रिठर के विधायक श्री विक्रम दित्य सिंग जी जिनके पूरे आशिरवाद से रामपूर में हर भार की तरह इस बार फिर दुबारा कांगरेस का जंडा लाया है और नौ में से साथ सीटें हमारी कॉंग्रेस की आई है और जितना शड़नतर भाजपा ने इस बार रचा वो आस तक कभी नहीं रचा गया इन्होंने वाड तोड़े जो हमारा एक 400 मेंबर का वाड था उसको तोड़के 200-200 का किया गया और जो हमारे बजार के वाड जो चार थे उनको दो बनाके 1200 वोटरों का वाड बनाया गया ये कहां की राजनिती है लेकिन जन्ता ने इसका जवाब दिया और ऐसा जवाब करारा जवाब दिया कि फिर दुबारा साथ सीटें यहां पर कांग्रेस ने जोली में दिया राजा साब की